Research report, report का मतलब होता है विवरण। विवरण यानी कि डिस्क्रिप्शन या डिस्क्राइब करना किसी चीज़ को कि कहाँ, कैसे, कब, किसके द्वारा क्या चीज़ की गई। तो रिपोर्ट में जो Research Report होता है वही चीज़ क्या होता है, ये एक तरीके का रिटर्न डॉक्यूमेंट होता है जो कि कम्युनिकेट करता है रिसर्च फाइंडिंग्स को, यानी कि कब, कहाँ, क्या, कैसे हुआ और क्या फाइंडिंग आई और उसका आगे कहाँ यूज हो सकता है। तो यानी ये सारी चीज़ें कम्युनिकेट करता है। जो भी रिसर्च हमने किया है, रिसर्च में जो जो चीज़ें की हैं वो सभी चीज़ों को ये रिटर्न डॉक्यूमेंट होता है। तो report is a tangible output of a research, यानी कि ये एक टेंजिबल आउटपुट होता है, यानी जिसको आप देख सकते हो, छू सकते हो। रिपोर्ट होता है आपके सामने हार्ड कॉपी में रखा होता है, आप उसको देख सकते हो, पढ़ सकते हो, छू सकते हो। तो ये टेंजिबल आउटपुट होता है रिसर्च का। और ये क्या है, रिटर्न डॉक्यूमेंट है। रिटर्न यानी लिखा हुआ डॉक्यूमेंट पे जो कि कम्युनिकेट करता है रिसर्च की फाइंडिंग्स को, यानी कि जो भी रिसर्च हमने किया उसमें जो भी हमें मिला रिसर्च करके उस चीज़ को ये कम्युनिकेट करता है। आप डॉक्टर के पास आप जाते हैं, आप बताते हैं कि आपको फीवर आ रहा है, ठंडी लग के फीवर आ रही है। उसके बाद डॉक्टर आपको सजेस्ट करता है कि आप ये टेस्ट करवा लीजिए। उसके बाद आप लैब में जाते हो, ब्लड देते हो, ब्लड का टेस्ट होता है। उसके बाद आपको क्या मिलता है, रिपोर्ट। उस रिपोर्ट में ये पूरी फाइंडिंग्स दी जाती है कि आपके ब्लड को टेस्ट किया गया और उसमें पाया गया कि आपको टाइफाइड है या नहीं है। उसके बेसिस पे फिर फर्दर जो है आपका दवाई मेडिकेशन चलता है। तो ये रिपोर्ट है, यानी फाइंडिंग्स होती है। उस फाइंडिंग्स को उन्होंने कम्युनिकेट किया। आप लैब में जाते हो, पैथा लैब में जाते हो, पैथा लैब आपको जो है रिपोर्ट बना के देता है। रिपोर्ट को आप डॉक्टर के पास ले जाते हो, डॉक्टर उसके अकॉर्डिंग आपको मेडिसिन देता है। तो कम्युनिकेट किया पैथ लैब ने, डॉक्टर को कम्युनिकेट किया। तो general purpose of research report is to communicate research finding in the organisation. तो जनरल पर्पज क्या होता है Research Report का, कि इसको कम्युनिकेट करना जो भी फाइंडिंग्स आई ऑर्गेनाइजेशन को, जिससे कि वो डिसीजन मेकिंग कर सके, किसी भी आगे कोई भी काम करना है उससे रिगार्डिंग वो डिसीजन मेकिंग या अपनी प्रिपरेशन कर सके। तो Research Report जो होता है वो लास्ट स्टेज होता है किस चीज़ का, रिसर्च प्रोसेस का। आपने रिसर्च प्रोसेस पढ़ा होगा तो वहाँ पे आपने देखा होगा कि सबसे लास्ट में आप Research Report प्रिपेयर करते हैं, जिससे कि आप जो रिसर्च में जो भी फाइंडिंग्स आई उसको आप कम्युनिकेट कर सकें दूसरे को। तो ये क्या है, description of what has been done during the period of study और रिसर्च। तो Research Report क्या हो गया कि पूरा डिस्क्रिप्शन होता है कि पूरे रिसर्च के टाइम पे क्या-क्या चीज़ें की गई हैं, what has been done during the period of study और रिसर्च, उसे हम क्या कहते हैं, Research Report. तो अमेरिकन मार्केटिंग एसोसिएशन ने इसको डिफाइन किया है। उन्होंने क्या कहा कि the purpose of research report is to convey to interested person the entire result of survey in sufficient details and to arrange as to enable each reader to comprehend the data and to determine himself the validity of the conclusion. यानी कि जो मेन पर्पज होता है Research Report का वो कन्वे करना होता है इंटरेस्टेड पर्सन को पूरे रिजल्ट को, यानी कि जो भी हमने रिसर्च में कंडक्ट किया, जो भी एक्टिविटी परफॉर्म की, उसके बाद जो भी रिजल्ट आया उस रिजल्ट को इंटरेस्टेड पर्सन को हम कम्युनिकेट करते हैं, जिससे कि वो और सफिशिएंट डिटेल के साथ रिपोर्ट करते हैं, यानी कि आ, कौन से टेक्निक से हमने जो है कंडक्ट किया है, कब किया, कहाँ किया, कौन सा डेटा लिया, सारी रिपोर्ट, सारी चीज़ें आप वहाँ पे इन डिटेल देते हैं और फाइंडिंग्स के साथ देते हैं, जिससे कि वो उसको ईजिली कंप्रीहेंड सकें और जो कंक्लूजन आता है उसको वैलिडिटी भी चेक कर सकें वो खुद ही। तो रिपोर्ट का मतलब यहाँ पे, Research Report का मतलब यहाँ पे ये होता है अमेरिकन मार्केटिंग सोसाइटी द्वारा।
नेक्स्ट जो अब हम टॉपिक देखेंगे that is purpose of research report, यानी कि क्यों हम Research Report बनाते हैं। तो देखिए बहुत सारे पर्पज़ आप हो सकते हैं, लेकिन मेनली इंपॉर्टेंट चार हैं। पहला कि डिसेमिनेट इन्फॉर्मेशन, जैसा कि हम देख रहे हैं बार बार कि कम्युनिकेट करना, यानी इन्फॉर्मेशन को डिसेमिनेट करना, यानी कि फैलाना, लोगों तक जो है जानकारी प्रोवाइड करना, that is the purpose of research report, disseminate information. अगर आप लोअर लेवल पे तो आप अपने हाई लेवल को इन्फॉर्मेशन देते हो, हाई लेवल पे हैं तो लोअर लेवल को इन्फॉर्मेशन देने के लिए आप जो है रिपोर्ट तैयार करते हैं। दूसरा है facilitate decision making, but obvious सी बात है जब आपको रिसर्च की फाइंडिंग्स पता चल जाएंगी तो उसके बेसिस पे आप जो है फाइनल डिसीजन आगे का ले सकते हो। डॉक्टर को जब पैथोलॉजी से, पैथोलॉजी से जो है रिपोर्ट आ जाती है उसके बाद वो फिर आपको मेडिकेशन करता है, उसके बाद दवाइयाँ आपको देता है, तो डिसीजन मेकिंग कर पाता है कि हाँ मुझे इस चीज़ की दवाई चलनी है या किसी और चीज़ की दवाई चलानी है। तीसरा है टू वैलिडेट द जनरलाइजेशन, यानी कि जो हमने अंदाज़ा लगाया था उसको वैलिडेट करने में Research Report आपकी हेल्प करता है। और लास्ट है गाइडेंस टू फ्यूचर रिसर्च, यानी कि फ्यूचर में फर्दर कोई रिसर्च किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता उस चीज़ पे, उसके लिए भी आपको जो है गाइडेंस देता है। अगर किया भी जा सकता है तो क्या-क्या आपको ध्यान रखना है, कौन-कौन सी दिक्कतें आती है, सारी चीज़ें लिमिटेशन वगैरह सारी चीज़ें वहाँ पे बताई जाती हैं। तो ये पर्पज़ ऑफ Research Report होता है। रिपोर्ट इसलिए बनाता था ताकि आप कम्युनिकेट कर सके, डिसीजन मेकिंग में हेल्प हो सके, जनरलाइजेशन को वैलिडेट कर सकें और फ्यूचर रिसर्च के लिए भी आप कुछ डिसीजन मेकिंग कर सकें। अब हम बात कर लें कि एक अच्छी रिपोर्ट की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है। तो देखिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ वो गुड लुकिंग होना चाहिए, अट्रैक्टिवनेस यानी कि जो प्रिंटेड होना चाहिए, पेपर की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, ब-, जो कवर पेज है वो अच्छा होना चाहिए, तो और कलर कॉम्बिनेशन अच्छे होते हैं, यानी कि अट्रैक्टिवनेस होनी चाहिए, तो आपका रिपोर्ट अच्छा लगेगा। दूसरा है बैलेंस्ड लैंग्वेज, यानी कि आपको ज़्यादा टफ लैंग्वेज ही नहीं यूज़ करना है, यानी पूरी टेक्निकल लैंग्वेज ही यूज़ नहीं कर लेनी है, आपको स्टैंडर्ड लैंग्वेज का भी यूज़ करना है, टेक्निकल का भी, और सिंपल वर्ड्स के भी यूज़ करने हैं, यानी कि सबका मिक्सचर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ टेक्निकल वर्ड्स हैं, नॉर्मल पेपर या जनरल पेपर समझ लीजिए, समझ ही नहीं पा रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। Balance language, no repetition of facts, यानी कि जो भी फैक्ट्स हैं उनको बार बार आप रिपीट मत करिए, क्योंकि एक ही चीज़ आप बार बार दिखाओगे, एक बार बार बताओगे तो फिर किसी का भी इंटरेस्ट नहीं होगा आपकी रिपोर्ट में। एक्यूरेसी ऑफ डेटा, जो भी आप डेटा बता रहे हो, जो भी आप इन्फॉर्मेशन दे रहे हो वो एक्यूरेट होना चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है करंट एप्लीकेबिलिटी प्रैक्टिबिलिटी, यानी कि जो भी आप रिपोर्ट बना रहे हो वो अगर करंट में उसको अप्लाई किया जा सकता है, उसका यूज़ किया जा सकता है, या फिर वो जो भी रिपोर्ट है उसको हम प्रैक्टिकल तरीके से यूज़ कर सकते हैं, तो फिर आपका रिपोर्ट अच्छा रिपोर्ट होगा, वरना फिर कोई फ़ायदा नहीं है। यानी कि आप थ्योरी या फिर ख्यालों वाली बातें कर लें, उसके बाद हम उसको, अ, ऑन द ग्राउंड उसको हम इंप्लीमेंट ना कर पाएँ, तो फिर वो रिपोर्ट अच्छा रिपोर्ट नहीं कहलाता। यानी कि रिपोर्ट ऐसा होना चाहिए, उसकी फाइंडिंग ऐसी होनी चाहिए जिसको हम यूज़ कर सकें। और लास्ट है description of difficulties and shortcoming, यानी कि जो भी रिपोर्ट में आपको बनाते वक्त जो भी डिफिकल्टीज या फिर शॉर्ट कमिंग्स हैं, कमियां हैं, उसको आप एक्सप्लेन करिए, उसको बताइए कि ये, अ, डिफिकल्टीज आई थी हमें रिपोर्ट बनाते वक्त और ये शॉर्ट कमिंग है, यानी इस रिपोर्ट में ये ड्रॉबैक्स हैं, तो उसको भी बताना चाहिए। तो ये एक अच्छे रिपोर्ट का, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, कैरेक्टर ऑफ गुड रिपोर्ट। अब हम बात कर लें कि format and layout of research report, यानी कि क्या-क्या कंटेंट होता है जब आप Research Report तैयार करते हैं। तो नॉर्मली हम इसको तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं।
प्रीलिमिनरी यानी कि इंट्रोडक्टरी पेजेस यानी शुरुआत के पेजेस, देन आता है मेन टेक्स्ट यानी कि मेन कंटेंट, और उसके बाद आता है एंड मैटर यानी कि लास्ट में रिपोर्ट में जो अटैचमेंट होता है। अब इन सब में कुछ चीज़ें होती हैं जो हम आगे चल के इसको देखेंगे। देखिए प्रीलिमिनरी मतलब क्या होता है? प्रीलिमिनरी मतलब होता है कमिंग और happening before something else is more important, यानी कि कोई और इंपॉर्टेंट चीज़ होने से पहले जो चीज़ हो रही है उसको हम प्रीलिमिनरी कहते हैं, यानी कि इंट्रोडक्टरी पेजेस। क्लियर? तो आप देखेंगे इसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं। सबसे पहले आता है टाइटल पेज। आपने देखा होगा कि आप जब रिपोर्ट बनाते हैं कॉलेज में, स्कूल्स में भी जब रिपोर्ट बनाते हैं तो सबसे पहले कवर पेज जो करते हैं, कवर पेज, वही कवर पेज टाइटल पेज होता है, जहाँ पे ऊपर हेडिंग होती है, टाइटल होता है, किसने बनाया और किसके अंडर बनाया, ये सारी चीज़ें वहाँ पे आप लोगो वगैरह लगाते हैं, तो टाइटल पेज हो गया। टाइटल पेज के बाद जो है आप एक्नॉलेजमेंट अटैच करते हैं। एक्नॉलेजमेंट यानी कि आप थैंक यू बोलते हैं जिन भी चीज़ों, जिन भी लोगों ने आपको उस रिपोर्ट को बनाने में हेल्प की या रिसर्च को कंडक्ट करने में हेल्प किया, आप उनको थैंक्स बोलते हैं। वहीं पे अगर आप स्कूल या कॉलेज के स्टूडेंट्स हो, आपको जो है सर्टिफिकेट, जो भी कॉलेज के सर्टिफिकेट होता है, फिर कहीं कहीं पे आपने इंटर्नशिप किया तो उसके सर्टिफिकेट भी आपको उसमें अटैच करने पड़ते हैं। उसके बाद आता है फॉरवर्ड। फॉरवर्ड अगर है तो फॉरवर्ड क्या होता है कि ये जिसने रिपोर्ट बनाई है उसके अलावा जो कोई दूसरे लोग उस रिपोर्ट के लिए अपना थैंक या फिर कुछ बोलना चाहते हैं तो वो उनके द्वारा होता है। तो foreword is written by person other than the author, यानी जिसने रिपोर्ट बनाई उसके अलावा जो लोग लिखते हैं वो उनको जो है उसमें हम अटैच करते हैं। ठीक, देन आता है प्रीफेस। प्रीफेस क्या होता है? Preface is a written introduction to a book that explain what it is about और वाई इट वॉज रिटन, यानी कि प्रीफेस में हम ये बताते हैं कि रिपोर्ट क्यों लिखा गया या रिपोर्ट किस चीज़ के बारे में है, हम बस इतना उसमें बताते हैं। वहीं पे उसके बाद आता है table of content. Table of content यानी कि क्या-क्या चीज़ें हैं, कौन से पेज नंबर पे क्या चीज़ आपको मिलेगी। research methodology है तो कौन से पेज पे मिलेगी, डेटा एनालिसिस है तो कौन से पेज पे मिलेगा, या फिर आपका जो है सजेशन है या फिर कंक्लूजन है तो कौन से पेज में मिलेगा। तो आप यहाँ पे टेबल ऑफ कंटेंट पे नंबरिंग करते हैं, पेज नंबरिंग करते हैं यहाँ पे। इसमें आप स्पेशली लिस्ट ऑफ टेबल और डायग्राम को भी आप हाईलाइट करते हैं कि कौन सा टेबल कौन से पेज नंबर पे, कौन सा डायग्राम कौन से पेज नंबर पे है। और लास्ट में आता है इंट्रोडक्टरी पेज में, that is executive summary. Executive summary क्या होता है कि पूरे रिपोर्ट को इतना टाइम नहीं होता कुछ लोगों के पास कि वो पूरे रिपोर्ट को बैठ के पढ़े, तो वो क्या करते हैं एग्जीक्यूटिव समरी में जो है वो पढ़ लेते हैं। तो ये क्या है, एक तरीके का ओवरव्यू है main points of longer report या बिजनेस प्लान, यानी कि कोई बिजनेस प्लान है या फिर लॉन्गर रिपोर्ट है तो उसका मेन पॉइंट जो है या ओवरव्यू होता है वो हम यहाँ पे एग्जीक्यूटिव समरी में दे देते हैं। तो आप यहाँ पे भी पूरे रिपोर्ट को कंक्लूड कर सकते हैं, तो एग्जीक्यूटिव समरी होता है। तो ये जो है प्रीलिमिनरी पेजेस होते हैं किसी भी रिपोर्ट के। ठीक, अब इसमें जो है एक चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पे पॉइंट ये भी है कि यहाँ पे जो पेज नंबरिंग होती है वो रोमन नंबर्स में होती है, यानी कि इस तरीके से वन टू थ्री रोमन नंबर्स में यहाँ पे हम पेज नंबरिंग करते हैं। जो प्रीलिमिनरी पेजेस होते हैं, टाइटल पेज पे कोई पेज नंबर नहीं होगा, एक्नॉलेजमेंट से लेकर सर्टिफिकेट से लेकर एग्जीक्यूटिव समरी तक आप पेज नंबरिंग कर सकते हैं, उसमें रोमन नंबर का यूज़ करते हैं। इसके बाद जो भी पेज नंबर होते हैं उसको हम अरेबियन नंबर में वन टू थ्री जो नॉर्मली हम लिखते हैं उस तरीके से जो हम उसको नंबरिंग कर सकते हैं। तो ये हो गया प्रीलिमिनरी यानी इंट्रोडक्टरी पेजेस। अब अगला आपका कंटेंट आता है दैट इज मेन टेक्स्ट, यानी कि जो मेन पार्ट होता है रिपोर्ट का। तो यहाँ पे सबसे पहले आप क्या करते हैं, यहाँ पे आप इंट्रोड्यूस करते हैं किस चीज़ के बारे में, जिसके ऊपर आपने रिसर्च किया है, उसकी पूरी बैकग्राउंड हिस्ट्री या सारी चीज़ें आप जो है यहाँ पे बताते हैं। यहाँ पे लिटरेचर ऑफ रिव्यू जो होता है, आप लिटरेचर सर्वे करते हैं, वो भी आप यहाँ पे इंट्रोडक्शन में इंक्लूड करते हैं। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट पार्ट होता है main text, that is research methodology. Research methodology यानी कि आपने रिसर्च कैसे कंडक्ट किया, क्या क्या टूल्स, क्या क्या चीज़ें आपने यूज़ की, यानी कि रिसर्च का ऑब्जेक्टिव क्या था आपका, डिज़ाइन कौन सा, exploratory design, descriptive design, experimental design, कौन सा रिसर्च डिज़ाइन आपने चूज़ किया, Sample साइज़ क्या था, कितने लोगों से आपने डेटा कलेक्ट किया, Sampling टेक्निक Probability थी, Non Probability थी, type of data primary secondary, data collection technique क्या था, यानी Questionnaire यूज़ किया, शेड्यूल यूज़ किया, इंटरव्यू यूज़ किया, फिर कोई और तरीका आपने यूज़ किया, वो सारी चीज़ें आप जो यहाँ पे बताते हैं। देन आता है आपका एनालिसिस ऑफ डेटा, यानी कि आपने एनालिसिस कैसे किया, कौन सा chi square test, ANOVA test या मीन मीडियन मोड जो भी आपने यूज़ किया है वो पूरा आप यहाँ पे शो करते हो। पाई, पाई चार्ट हो गया या फिर कोई दूसरा डायग्राम यूज़ हो गया, बार चार्ट हो गया, उन सभी का यूज़ करके आप एनालिसिस ऑफ डेटा यहाँ पे करते हैं। ठीक है, कितने मेल थे, कितने फीमेल थे, कितने लोगों ने आंसर यस में दिया, कितने नो दिया, पूरा आप एनालाइज यहाँ पे करते हो। तो ये मेन टेक्स्ट में आ जाता है। एनालिसिस ऑफ डेटा जब कर लेते हैं आप उसको शो कर देते हैं, उसके बाद आप उसके बेसिस पे फाइंडिंग्स बताते हैं कि क्या फाइंडिंग्स आई, डेटा को एनालाइज करके आप कंक्लूजन देते हैं, फिर आप रिकमेंड करते हैं, रिकमेंडेशन अगर कुछ होता है तो रिकमेंडेशन यानी कि सजेशन आप देते हैं, और फिर लास्ट में आप लिमिटेशन भी बताते हैं कि कोई उस रिसर्च को कंडक्ट करने में कुछ लिमिटेशन अगर रही हैं तो वो जो है शॉर्ट कमिंग्स रही हैं तो आप यहाँ पे बताते हैं। तो ये मेन टेक्स्ट में आ जाता है, introduction, research methodology, analysis of data, findings, conclusion, recommendation, limitation. उसके बाद जो है लास्ट आता है एंड मैटर, यानी कि रिपोर्ट का लास्ट पार्ट, रिपोर्ट का पीछे वाला पार्ट जो होता है लास्ट पार्ट। यहाँ पे क्या होता है एंड मैटर में, यहाँ पे होता है अपेंडाइसिस। तीन चीज़ें होती है, अपेंडाइसिस, बिब्लियोग्राफी और ग्लॉसरी। तो अपेंडाइसिस होता है, अपेंडाइसिस को हम कहीं कहीं पे अपेंडिक्स भी लिखते हैं, यानी ये क्या होता है, सप्लीमेंट्री या सेकेंडरी सोर्स होता है। अपेंडाइसिस का मतलब होता है परिशिष्ट, यानी एक्स्ट्रा मैटर जो हम रिपोर्ट के अंदर तो नहीं डाल सकते, लेकिन उसको सपोर्ट करने के लिए जो भी रिपोर्ट में हमने लिखा है उसको सपोर्ट करने के लिए जो एक्स्ट्रा मटेरियल होता है वो हम यहाँ पे अटैच कर देते हैं। दैट अपेंडाइसिस का मतलब क्या हो गया, दैट गिव्स एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, ये सपोर्टिव मैटर होता है, सेकेंडरी सोर्स होता है। जैसे Questionnaire हो गया, आप Questionnaire में क्या क्या क्वेश्चन पूछे तो आप रिपोर्ट के बीच में नहीं डालते हो, आप क्या करते हो लास्ट में पूरा क्वेश्चन एक फॉर्मेट अटैच कर देते हो। इंटरव्यू को शेड्यूल आप डाल दिए, फॉर्म्स डाल दिए, ओरिजिनल ओरिजिनल Primary data आपने डाल दिया, लॉन्ग टेबल्स कुछ थे जो आप अंदर नहीं दिखा सकते थे रिपोर्ट में तो आपने यहाँ पे अपेंडिक्स में डाल दिए। सपोर्टिव लीगल डिसीजंस या लॉ या डॉक्यूमेंट कोई हो जो कि लीगल स्टडीज से रिलेटेड है आप यहाँ अटैच कर सकते हो। कंप्यूटेशन यानी कि कैसे आपने कैलकुलेट किया है डेटा को, वो आप जो है यहाँ एग्जांपल्स उसका यहाँ पर अटैच कर सकते हो। कोई केस स्टडी है रिलेटेड आपसे, आपके रिपोर्ट से रिलेटेड है, हिस्ट्री है, उसको आप यहाँ पे अटैच कर सकते हो। तो अपेंडाइसिस हम ये सारी चीज़ें इंक्लूड कर सकते हैं। देन आता है बिब्लियोग्राफी। बिब्लियोग्राफी यानी कि list of references, books, journal etcetera. देखिए बिब्लियोग्राफी का मतलब होता है ग्रंथ सूची। तो आपने अपने रिपोर्ट को बनाने के लिए कौन-कौन सी रेफरेंसेस को यूज़ किया, कौन से बुक्स को यूज़ किया, कौन से जर्नल्स को यूज़ किया या फिर कौन से लिंक्स को यूज़ किया, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे बिब्लियोग्राफी में लिख सकते हैं कि हमने ये बुक रेफ़र की, हमने ये वेबसाइट रेफ़र किया, हमने जो है ये रिसर्च पेपर जो है जो है डील किया, तो सारी चीज़ें आप यहाँ पे मेंशन करते हैं। क्लियर। उसके बाद जो लास्ट में आता है ग्लॉसरी। ग्लॉसरी यानी कि शॉर्ट डिक्शनरी होता है एक तरीके का। शॉर्ट डिक्शनरी कहने का मतलब यहाँ पे क्या होता है कि जो आ, कुछ ऐसे टर्म्स होते हैं, फ्रेजेस होते हैं, टेक्निकल वर्ड्स होते हैं या कोनेशन होते हैं, आप जो रिसर्च में अंदर यूज़ किए होते हैं, मेन कंटेक्स्ट में यूज़ किए होते हैं, उसका मतलब आप यहाँ पे समझाते हो। तो एक तरीके का क्या हो गया, शॉर्ट डिक्शनरी। कुछ टिपिकल वर्ड्स हैं, उसका मतलब आप यहाँ पे समझा देते हो कि इस वर्ड का मतलब ये चीज़ें थी। तो ग्लॉसरी, शॉर्ट डिक्शनरी, जैसे कि अब बिब्लियोग्राफी का क्या मतलब होता है, तो आप ग्लॉसरी में बिब्लियोग्राफी हेडिंग डाल के आगे लिख सकते हैं लिस्ट ऑफ रेफरेंसेज या लिस्ट ऑफ बुक्स या जनरल, इस तरीके से आप उसको समझाते हैं। तो ग्लॉसरी शॉर्ट डिक्शनरी होता है। तो ये जो है पूरा लेआउट होता है, फॉर्मेट होता है Research report का। सबसे पहले प्रीलिमिनरी यानी इंट्रोडक्टरी पेजेस होते हैं, फिर मेन कंटेक्स्ट, मेन टेक्स्ट आता है, फिर एंड मैटर आता है। प्रीलिमिनरी में पूरा आपने देखा कि टाइटल पेज होता है, एक्नॉलेजमेंट होता है, आपका एग्जीक्यूटिव समरी होता है, टेबल ऑफ कंटेंट होता है। उसके बाद मेन टेक्स्ट में जो है आपका इंट्रोडक्शन हो गया, फिर उसके बाद research methodology हो गया, एनालिसिस हो गया, फिर आपका मेन कंटेक्स्ट में ही आ जाता है suggestion, finding, conclusion, recommendation, limitation, ये सारी चीज़ें मेन कंटेक्स्ट में आती है। फिर आपका आता है एंड मैटर। एंड मैटर में अपेंडाइसेस, बिब्लियोग्राफीज, ग्लॉसरी, ये सारी चीज़ें इंक्लूड हो जाती हैं। तो wish you all the best, keep watching.